Five four three two one. केंद्र सरकार ने मद्रास, मध्य प्रदेश और पटना के उच्च न्यायालयों में नए मुख्य न्यायाधीशों के तबादले और नियुक्ति की अधिसूचना जारी की है। बुधवार को जारी अधिसूचनाओं में केंद्र ने इन नियुक्ति को अधिसूचित किया। पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए पी शाही को मद्रास उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में अधिसूचित किया गया। मेघालय उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए के मित्तल को मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में अधिसूचित किया गया। त्रिपुरा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल को पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में अधिसूचित किया गया। कॉलेजियम ने 15 अक्टूबर को उनके तबादलों की सिफारिश की थी। न्यायमूर्ति शाही ने 1985 में एलएलबी की डिग्री प्राप्त करने के बाद इलाहाबाद उच्च न्यायालय में एक वकील के रूप में दाखिला लिया। उन्होंने मुख्य रूप से सिविल और संवैधानिक मामलों पर वकालत की और बड़ी संख्या में शैक्षणिक संस्थानों के लिए वकील के रूप में भी काम किया। उन्हें सितंबर 2004 में इलाहाबाद उच्च न्यायालय के एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत किया गया और अगस्त 2005 में स्थायी न्यायाधीश बनाया गया। उन्होंने 17 नवंबर 2018 को पटना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। जस्टिस शाही पूर्व मद्रास हाई कोर्ट की पूर्व मुख्य न्यायाधीश वीके जस्टिस ताहिल रामनी के इस्तीफे से बनी रिक्ति को भरेंगे। जस्टिस ताहिल रामनी ने मेघालय हाईकोर्ट में स्थानांतरित करने के कॉलेजियम के प्रस्ताव के विरोध में इस्तीफा दे दिया था। जस्टिस मित्तल ने 1980 में पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में एक वकील के रूप में दाखिला लिया और सिविल लॉ, रेवेन्यू लॉ में प्रैक्टिस की। उन्होंने उन्नीस सौ बयासी से पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय में आयकर विभाग के लिए काम किया। उन्हें 9 जनवरी 2004 को पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय की खंडपीठ में पदोन्नत किया गया और उन्हें कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य किया। इसमें 4 मई 2018 से 2 जून 2018 के बीच तीन साल से अधिक हरियाणा राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कार्य करना शामिल है। उन्हें 22 मई 2019 को मेघालय उच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था।
जस्टिस मित्तल को पहले जस्टिस ताहिल रमानी की जगह मद्रास हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया जाना प्रस्तावित था। इससे पहले कॉलेजियम ने जस्टिस अकील कुरैशी के नाम की मध्य प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश के रूप में सिफारिश की थी। न्याय विभाग से संचार के बाद इस प्रस्ताव को बाद में न्यायमूर्ति कुरैशी की त्रिपुरा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति की सिफारिश की गई थी। न्यायमूर्ति करोल ने वर्ष 1986 में एक वकील के रूप में नामांकन किया। उन्होंने संवैधानिक, कॉरपोरेट, आपराधिक और सिविल मामलों में भारत के सर्वोच्च न्यायालय सहित विभिन्न न्यायालयों में अभ्यास किया। उन्हें वर्ष उन्नीस में वरिष्ठ अधिवक्ता के रूप में नामित किया गया था और वह भारत के सर्वोच्च न्यायालय केंद्र सरकार के लिए वरिष्ठ पैनल में बने रहे। उन्होंने उन्नीस से 2003 तक हिमाचल प्रदेश के महाधिवक्ता के रूप में संवैधानिक कर्तव्यों का निर्वहन किया। उन्हें 8 मार्च 2007 को हिमाचल प्रदेश के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में पदभार दिया गया और उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के पद का कार्यभार संभाला। 25 अप्रैल 2017 से प्रभावी हिमाचल प्रदेश और 5 अक्टूबर 2018 तक काम किया। 9 नवंबर 2018 को त्रिपुरा के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया था।